तो क्या आप भी instagram को स्क्रैप करने में लगे हो? पर हर बार क्या होता है कि किसी न किसी वजह से स्क्रैपिंग हो नहीं पाती, और या फिर अगर स्क्रैपिंग हो भी रही है तो instagram हमारा अकाउंट ही बैन कर देता है। वो कहता है जो स्क्रैपिंग करनी है ना अब कर लो। तो गाइज आज मैं आपको एक ऐसा यूनिक मेथड बताऊंगा जिससे आपके ना स्क्रैपिंग करने का वे बिल्कुल चेंज होने वाला है। ये मेथड इतना पावरफुल है कि instagram चाह कर भी आपको बैन नहीं कर सकता, और यहाँ तक कि instagram के जो डेवलपर्स भी है ना वो भी कहेंगे कि यार कि क्या जुगाड़ू लोग हैं। तो चलो ये तो हो गई मजाक की बात। अब इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि वो टॉप सीक्रेट और यूनिक वे है क्या, पहले ये समझ लेते हैं कि बाकी वेज में ऐसी कौन सी प्रॉब्लम है जिसे ये सॉल्व कर रही है और ये कैसे बाकी मेथड से डिफरेंट है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कॉमन मेथड क्या क्या होते हैं स्क्रैपिंग के। तो गाइस हम क्या कर सकते हैं, स्क्रैपिंग करते होते हैं नॉर्मली हम रिक्वेस्ट लाइब्रेरी से, ब्यूटीफुल सूप से, इन्हीं से यूज करते हैं, ठीक है, इन्हीं को यूज करके हम स्क्रैपिंग को परफॉर्म करते हैं। और अगर आपने मेरी ये वाली वीडियो देखी है तो आपको पता होगा कि instagram स्क्रैप करने के लिए हमें सबसे पहले ना instagram में लॉग इन होना पड़ता है और तभी हम instagram को स्क्रैप कर सकते हैं। प्रॉब्लम पता क्या है, ये मेथड काम तो करती हैं पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि instagram जब ये चीज को डिटेक्ट कर लेता है वो हमारे अकाउंट को ही बैन कर लेता है। मतलब कि instagram को स्क्रैप करने की कीमत हमें अपने अकाउंट को गवा कर चुकानी पड़ती है। और दूसरा मेथड होता है स्क्रैपिंग बाय सेलेनियम। चाहे ये पिछले मेथड से अच्छा है पर यहाँ पर प्रॉब्लम बिल्कुल सेम ही है कि एट the end आपका अकाउंट बैन तो होना पक्का है, चाहे आप जितनी मर्जी प्रिकॉशंस लगा लो। तो गाइस अब सवाल आता है कि यार करे तो करे क्या, इस क्वेश्चन का कोई ना कोई सोल्यूशन तो होना ही चाहिए। तो मैंने ना इसी चीज को सॉल्व करने के लिए बहुत गूगल किया, ठीक है, मैं मत्था मारता रहा उसके ऊपर पर मुझे कुछ नहीं मिला। और एक्सीडेंटली मुझे ना एक ऐसा मेथड मिला जिसने मेरे लिटरली मेरे दिमाग को हिला कर रख दिया कि यार ऐसे भी हम स्क्रैपिंग कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं तो ये मेथड पहले कहाँ था। और सच बता रहा हूँ, जब मैं आपको ये मेथड बताऊंगा ना अब आप भी कहोगे कि यार क्या बता दिया। तो पहले ही बता रहा हूँ, अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि फ्लाइट उड़ने वाली है। तो चलो दोस्तों मजाक साइड में अब बात करते हैं कि वो मेथड है क्या। तो उससे पहले ये जान लेते हैं कि इसके लिए हमें कौन कौन सी लाइब्रेरीज की जरूरत है, ठीक है, जिसे यूज करके हम ये कोड सारा करेंगे। तो गाइस हो सकता है कि आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि शायद हम ना इसके अंदर रिक्वेस्ट लाइब्रेरी को यूज करेंगे या फिर ब्यूटीफुल सूप को यूज करेंगे या फिर सेलेनियम को यूज करेंगे। पर दोस्तों आंसर पता क्या है, ना ना ना, मतलब कि हम इनमें से किसी भी लाइब्रेरी को यूज नहीं करने वाले इस बार। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यार स्क्रैपिंग कर रहे हैं या फिर कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, कि हम एक एक चीज को खुद कॉपी करेंगे फिर पेस्ट करेंगे। नहीं नहीं दोस्तों ऐसा भी नहीं है, मेरी बात खत्म तो होने दो, मैं बताता हूँ सब। चलो बताता क्या हूँ, सीधा दिखाता ही हूँ। अब यहाँ आ गया मैं अपने instagram अकाउंट पे, तो यहाँ पे मैंने ना instagram का पेज खोला हुआ है, ठीक है। तो मेरा मेन आज का टास्क है कि मैंने ना इसके जो से फॉलोअर्स हैं उनको स्क्रैप करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, सबसे पहले मैं ना अपना इंस्पेक्ट को ओपन कर लेता हूँ और उसके ना नेटवर्क टैब में चले जाता हूँ और एक बार ना जो सा हमारा पेज है इसे ना रिफ्रेश कर लेते हैं ताकि ना जो से ये नेटवर्क के अंदर जो रिक्वेस्ट आ रही है वो अच्छे से आ सके। और अब सिंपली मैं क्या करता हूँ, जो इसके फॉलोअर्स है ना इसको स्क्रॉल करता जाता हूँ, करता जाता हूँ, करता जाता हूँ और करता ही जाता हूँ। नहीं नहीं मजाक कर रहा हूँ, बताता हूँ मैं कर क्या रहा हूँ। एक्चुअली पता क्या है दोस्तों, जैसे जैसे मैं ना स्क्रॉल स्क्रॉल करता जा रहा हूँ, आप साइड पर देखो को नेटवर्क टैब के अंदर कुछ गेट रिक्वेस्ट और पोस्ट रिक्वेस्ट दिखाई दे रही होंगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये समझाता हूँ कि ये सब कुछ हो क्या रहा है। तो गाइस पता क्या होता है, एक्चुअल में जब भी हम ना किसी भी वेबसाइट को विजिट करते हैं ना, तो जो जो एक्शन हम परफॉर्म करते हैं वो हमारी ना एक लॉग फाइल के अंदर जाकर स्टोर होता रहता है, या फिर मैं कह दूं की फाइल के अंदर जाकर स्टोर होता रहता है। और जितनी भी वेबसाइट्स होती हैं जो हमें एड्स दिखाती हैं या फिर रिकमेंडेशन देती है, वो इन्हीं कुकीज या लॉग फाइल्स को यूज करके हमें ये सब कुछ दिखाती है। और जो ये आप रिक्वेस्ट देख रहे हो तो ये क्या कर रहा है, जितने भी लॉग्स हैं उसे एक जगह पर रिकॉर्ड कर रहा है। मतलब कि जो भी आप यहाँ पर करोगे वो सारा का सारा उस लॉग फाइल में जाकर स्टोर हो रहा है। और हम क्या करेंगे, उसी लॉग फाइल को यूज करके स्क्रैपिंग को परफॉर्म करेंगे। तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो राइट साइड पर टॉप पर आपको ना एक गियर आइकन दिख रहा होगा, आपने क्या करना है, सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर जो सा सेव एच फाइल दिख रहा है, आपने बस इस पर क्लिक कर देना है और इसका ना कोई भी नामकरण कर देना। अभी के लिए मैं बस ना W W W dot JSON लिख देता हूँ। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ सकता है कि मैंने एच फाइल को जेसन फॉर्मेट में मैं क्यों स्टोर करवा रहा हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो सी एच फाइल होती है ना, उसका जो सा फॉर्मेट होता है वो जेसन की तरह ही होता है। तो अगर मैं ना यहाँ पर एच फाइल की जगह जेसन भी लिख देता हूँ तो इतना कुछ खास फर्क पड़ने नहीं वाला, ठीक है। आप इजिली वहां पर भी स्क्रैपिंग कर सकते हो, तो ऐसा कुछ भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अब ऐसा करता हूं मैं आपको ना जो सी ये फाइल है इसे ओपन करके दिखाता हूँ, समझाता हूँ कि हम स्क्रैपिंग को परफॉर्म कैसे करेंगे और जो सी लॉग फाइल होती है उसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो जल्दी से इसे ओपन कर लेते हैं। तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास यहाँ पर ना लॉग फाइल सारी की सारी ओपन हो चुकी है और आप यहाँ पर देख सकते हो लॉग फाइल के अंदर यहाँ पर ना कुछ एंट्रीज का ऑप्शन है। मैं यहाँ पर ना क्लिक कर देता हूँ ताकि आपको सारी एंट्रीज दिखा सकूं और ऐसे करता हूँ इसे ना थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आप इजिली से देख सको। गाइस जैसे कि अगर मैं ना यहाँ पर जो सी एंट्रीज है इसके पहली वाली वैल्यू को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो अगर मैं ना रिस्पॉन्स के अंदर जाके कंटेंट को ओपन करता हूँ, कंटेंट के अंदर टेक्स्ट को ओपन करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास जो भी हमने instagram ओपन किया हुआ था उसका पूरा का पूरा एचटीएमएल कोड यहाँ पर प्रेजेंट है। और आपको पता है अगर आपके पास एचटीएमएल कोड प्रेजेंट हो तो आप ब्यूटीफुल सूप की हेल्प से वहां से स्क्रैपिंग परफॉर्म कर सकते हो। पर जैसे कि आपको याद होगा मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में कहा था कि हम बिना ब्यूटीफुल सूप को यूज किए, बिना रिक्वेस्ट लाइब्रेरी को यूज करके स्क्रैपिंग को परफॉर्म करेंगे। तो दोस्तों इसे मैं बंद कर देता हूं, आपको बताता हूं कि एक्चुअल में हम स्क्रैपिंग करेंगे कैसे। आप इस मेथड से भी स्क्रैपिंग कर सकते हो। जब आपको ये टेक्स्ट फाइल मिल गई उसके बाद आपने क्या करना है, सिंपली ब्यूटीफुल सूप की हेल्प से यहाँ पर स्क्रैपिंग परफॉर्म कर सकते हो। बट यहाँ पर हमने ऐसे नहीं करना। मैं क्या करता हूँ सिंपली पहले इसे ना बंद कर देता हूँ और बंद करने के बाद ना मैं आपको एक ना ओपन करके दिखाता हूँ एक टैब। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मैंने 96 नंबर वाली जो सी रो थी या फिर की वैल्यू थी उसे ओपन कर लिया, उसके रिस्पॉन्स में चला गया और रिस्पॉन्स के अंदर मैं यहाँ पर जो सा कंटेंट है इसे ओपन कर लेता हूँ। और इसके अंदर अगर मैं ना टेक्स्ट को ओपन करूंगा तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हो कि यहाँ पर जितने भी यूजर्स थे उनका यूजर नेम, उनका फुल नेम, उनका अकाउंट प्राइवेट है या नहीं है, उनका अकाउंट वेरीफाइड है या नहीं है, या फिर उनका जो सा अकाउंट का प्रोफाइल पिक्चर क्या है, वो सारा का सारा यहाँ पर प्रेजेंट है। तो आप क्या कर सकते हो, सिंपली ये पूरा का पूरा डाटा स्क्रैप कर सकती हो, ठीक है। और मैं आपको यही बताऊंगा कि आपने ये स्क्रैपिंग को परफॉर्म कैसे करना है। पर दोस्तों यहाँ पर ना प्रॉब्लम पता क्या है कि जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो जिस टेक्स्ट के अंदर हमारे पास यूजर्स प्रेजेंट है उसी को हम स्क्रैप करेंगे, क्योंकि ना उसी के अंदर हमारे पास जो रिक्वायर्ड आंसर है वो प्रेजेंट है, तो बाकियों को स्क्रैप करने का तो कोई मतलब नहीं बनता। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जितनी भी वैल्यूज प्रेजेंट है, या फिर मैं कह दूं यहाँ पर जितनी भी कीज प्रेजेंट है, हमें क्या करना पड़ेगा, उसकी वैल्यूज के अंदर अगर यूजर्स प्रेजेंट होगा तभी हम क्या करेंगे, उसे स्क्रैप करेंगे और उसके उसके अंदर जो सा डाटा है उसे एक्सट्रैक्ट करेंगे। और आप यहाँ पर देख रहे होगे कि जो यहाँ पर टेक्स्ट की है उसकी जो सी वैल्यू है वो स्ट्रिंग की फॉर्मेट में है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसे जेसन फॉर्मेट में भी कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम हमें पता लग गया कि कैसे हमने स्क्रैपिंग को परफॉर्म करना है, ठीक है। अब ऐसे करते हैं, जल्दी से मैं ऐसा करता हूँ कि अपना जो सा जीपीटी थ्री है उसे ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि chat gpt इसे कैसे जनरेट करके देता है। तो गाइस जल्दी से मैं ऐसा करता हूँ कि अपने chat gpt को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है, और वहां पर लिखना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने लिखना स्टार्ट किया है write a Python program which can read JSON file with UTF-8 encoding. यहाँ पर यूटीएफ-8 एनकोडिंग मैं इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि कई बार पता क्या होता है, जब आप ना फाइल को रीड कर रहे होते हो तो कई बार ना एरर वगैरह आ जाता है, तो यूटीएफ-8 से आपकी एरर ना आए इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया कि आप क्या करो, जो सा रीड करोगे फाइल को उसे यूटीएफ-8 एनकोडिंग में रीड करना, ठीक है। आगे क्या है, create a for loop which has a range of length log entries, मतलब कि आपने क्या करना है, जो लॉग एंट्रीज मैंने आपको दिखाया था, ये आपको याद होगा, ठीक है, ये वाली, तो आपने क्या करना है, इस लॉग एंट्रीज के अंदर जितनी भी वैल्यूज है पहले तो उनकी लेंथ फाइंड आउट कर लेनी, क्योंकि हमने क्या करना है, एक एक करके उनमें से उन की वैल्यूज को फाइंड आउट करना है जिसकी वैल्यू के अंदर हमारे पास यूजर्स प्रेजेंट हो, ठीक है। तो उसके लिए मैंने पहले उसकी लेंथ फाइंड आउट कर ली। आगे मैंने लिखा try to find all the keys inside inside log entries, और आगे मैंने लिख दिया रेंज वैल्यू, रेंज वैल्यू जो हमने ऊपर डिफाइन किया है, ठीक है। और उसके बाद रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स के अंदर हमारा कंटेंट था, कंटेंट के अंदर हमारा टेक्स्ट था, ठीक है। हु हैज, आगे मैंने लिख दिया यूजर्स, मतलब कि जिसके अंदर यूजर्स प्रेजेंट होगा, ठीक है, in its value and append its index number into a list otherwise skip, मतलब कि यहाँ पर मैं ट्राई एंड एक्सेप्ट कंडीशन लगा रहा हूँ कि अगर आपको मैच मिलता है तो आप क्या करना, एक जो लिस्ट है उसके अंदर अपेंड कर देना, नहीं तो क्या आप क्या करना, उसे स्किप कर देना, ठीक है। अब आगे देखिए, अब हमने यहाँ पर क्या लिखा, मैंने यहाँ पर लिखना स्टार्ट किया now loop through all the index number, मतलब कि जो भी हमने ऊपर इंडेक्स वगैरह लिखा था जो मैंने आपको पहले बताया, ठीक है, कि वो बोले हम इंडेक्स नंबर फाइंड आउट कर रहे हैं जहां पर हमारी एक्चुअल में वैल्यूज प्रेजेंट है, मतलब कि जो फॉलोअर्स वाला वैल्यूज प्रेजेंट है। तो मैंने क्या किया, उन सभी इंडेक्स वैल्यू को एक एक उठाना स्टार्ट किया, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया now loop through all index number which which was appended, go to log entries index number response content text, ठीक है। अब टेक्स्ट तक हम पहुंच गए और मैंने आपको बताया था कि जो सा टेक्स्ट है वो स्ट्रिंग की फॉर्मेट में प्रेजेंट है, तो सबसे पहले हमें उसे जेसन फॉर्मेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि जेसन फॉर्मेट में से हम की और वैल्यू को अलग अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिखा and load it as JSON. अब आगे मैं क्या लिखूंगा कि अब हमारे पास क्या है कि जितना भी जो हम फाइंड आउट करना चाहते थे वो सारा कुछ मिल चुका है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, अब गाइस हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने लिखा now create a loop through key named as users, मतलब कि यूजर नाम का जो भी की होगी उसकी वैल्यूज को हम एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। And append all the key values named as, जिसके भी नाम यूजर नेम होगा, फुल नेम होगा, अकाउंट प्राइवेट है या नहीं है, मतलब कि is private, is verified and profile picture URL, ठीक है। हम क्या करेंगे, इन सबको स्क्रैप करेंगे और उन सभी को in different list then convert them into data frame, मतलब कि हम उन सभी को अलग अलग लिस्ट के अंदर पास आउट करेंगे और बाद में उनका डाटा फ्रेम बना देंगे ताकि हम ना उसे इजीली देख सके, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, सिंपली ना इसे रन कर देता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हो कि जो सा chat gpt है उसने अपना काम स्टार्ट कर दिया, ठीक है, और कोडिंग स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। ये काम बड़ा सही है ना, बस लगा के छोड़ दो, बाकी काम अपना आप होता रहे, ठीक है। तो दोस्तों अब देखते हैं कि जो सा कोड है ये जनरेट हो गया, ठीक है। अब ऐसे करते हो जल्दी से ना इसके कोड को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और अब मैं जुपिटर नोटबुक भी ओपन कर लेता हूँ और वहां पर जाके ना इसे मैं पेस्ट करके देखते हैं कि चलता भी है या नहीं, या फिर ऐसे इसने एक गलत कोड दे दिया है, ठीक है। तो सबसे पहले ऐसे करता हूँ कि जो इसकी जेसन फाइल है इसका नाम चेंज कर लेते हैं। मैंने नाम रखा था W W W dot JSON, तो मैंने यहाँ पर इसका नाम लिख दिया W W W dot JSON, ठीक है। अब आगे देखते हैं, आगे मैं यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर ना यूजर्स के साथ एक स्लैश एक्स्ट्रा है, तो एक इसे हटा देते हैं ताकि एरर ना आए, ठीक है। तो अब मुझे बाकी सब कुछ तो ठीक लग रहा है, तो ऐसे करते हैं इसे ना रन करके देखते हैं, ठीक है। और नीचे मैं डीएफ लिख देता हूँ ताकि हमारा आउटपुट आ जाए इजीली, ठीक है। तो दोस्तों जैसे मैं अब इसे रन करता हूँ तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास आउटपुट आ चुकी है, ठीक है। हमें लोगों के यूजर नेम पता लग गई, उनका फुल नेम पता लग गया, अकाउंट प्राइवेट है या नहीं है वो पता लग गया, अकाउंट वेरीफाइड है या नहीं है, या फिर प्रोफाइल पिक्चर का जो सा यूआरएल है वो भी सारा कुछ हमें यहाँ पर पता लग चुका है, ठीक है। हमने यहाँ पर ना ही ब्यूटीफुल सूप को यूज किया, ना ही हमने रिक्वेस्ट लाइब्रेरी को यूज किया। कितना अमेजिंग मेथड है ना ये, मतलब कि यहाँ पर हमें टेंशन ही नहीं है कि हाँ भी instagram हमें बैन भी करेगा, क्योंकि दोस्तों खुद सोचो यार लॉग फाइल को थोड़ी वो बैन करेगा, कैसे लॉग फाइल को वो ब्लॉक करेगा, ठीक है, क्योंकि उसने भी तो अपनी जो सा काम है वही वहीं से निकालना है, ठीक है। तो आप इस मेथड की हेल्प से क्या कर सकते हो, इजिली स्क्रैपिंग को परफॉर्म कर सकते हो और आपके अकाउंट को भी बैन होने का कोई खतरा नहीं रहेगा। आप इजिली जितनी मर्जी स्क्रैपिंग कर सकते हो। और गाइस यहाँ तक कि आप ना किसी के प्राइवेट अकाउंट को भी ऐसे स्क्रैप कर सकते हो। वैसे मैं रिकमेंड नहीं कर रहा, बस बता रहा हूँ एजुकेशन पर्पस के लिए कि हम ऐसे भी कर सकते हैं, सब कुछ हो सकता है इससे। अब ये तो बात होगी कि instagram के फॉलोअर्स को स्क्रैप कैसे करते हैं। अब ये जानना चाहते हो कि instagram की जितनी भी पोस्ट होती है, अगर एक अकाउंट है, ठीक है, अगर मैंने उसकी सारी की सारी पोस्ट को स्क्रैप करना है तो वो कैसे करूं, वो भी सेम इसी मेथड से, चाहे वो अकाउंट प्राइवेट हो या ना हो, उससे कोई फर्क ना पड़े। क्या सोच रहे हो, बताने नहीं वाला, जब तक कमेंट नहीं करते। कमेंट करके मुझे बताओ कि हाँ भी मुझे जानना है कि कैसे करना है। अगर कमेंट करोगे तभी मैं वीडियो बनाऊंगा, नहीं तो मैं नहीं बनाने वाला वीडियो। मजाक कर रहा हूँ, जल्दी से कमेंट करके मुझे बता दो। बाकी जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक किए बिना तो बिल्कुल मत जाना। बाकी आज के लिए बस इतना ही, अगली बार मिलेंगे एक न्यू टॉपिक के साथ। Till then good bye and cheers.